मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि मई थर्टीन्थ को जो इंसिडेंट्स हुए थे उसके बारे में अगर आप बताएं कि क्या हुआ था उस दिन।
मैं तेरह मई को सुबह नौ बजे के करीब अरविंद केजरीवाल जी से मिलने उनके आवास पे गई थी। मुझे वहाँ पे स्टाफ ने ड्राइंग रूम में बिठवाया और बताया कि अरविंद जी घर पे हैं और वो मुझसे मिलने आ रहे हैं। फिर दूसरी बार एक और स्टाफ आया, उसने भी मुझे यही बात बोली और मैं वहाँ बैठी हुई थी, आराम से ही बैठी हुई थी। इतने में बिभव कुमार जो कि उनके पीएस थे, वो वहाँ पे धनधनाते हुए आते हैं। He entered from the door और वो चिल्लाने लगते हैं और गालियाँ दे रहे थे और उन्होंने मुझे बोला कि तेरी औकात क्या है, तेरी हिम्मत कैसे हुई हमें मना कर दे, तेरे को तो हम सबक सिखाएंगे, नीच औरत, पता नहीं क्या क्या बोल रहे थे वो। और उस समय मैं बहुत सकपका गई और मैंने उनको बोला भी कि भाई क्या हो गया, मतलब अरविंद जी आ रहे हैं, क्या हो क्या गया। तो इतना मैंने बोला और इतने में ही उन्होंने हाथ छोड़ दिया। उन्होंने मुझे सात आठ थप्पड़ पूरी ज़ोर से मारे। मैं सोफ़े पे बैठी थी, वो सामने खड़े थे और वो मारे ही जा रहे थे। मुझे बिल्कुल समझ नहीं आया कि क्या हुआ। इतने में मैंने अपने आप को बचाने के लिए अपने पैर से उनको पुश करने की कोशिश करी। तो जब मैंने उन्हें पुश करने की कोशिश करी तो उन्होंने मेरा पैर पकड़ लिया और मुझे नीचे घसीट दिया। उसमें मेरा सर भी जो वो सेंटर टेबल है उस पे जाके टकराया। मैं नीचे गिरी और फिर उन्होंने मुझे लातों से मारना शुरू किया और मैं चीखती रही, चिल्लाती रही, मैं मदद मांगती रही और मैंने उन्हें इतनी बार बोला कि मेरे पीरियड्स चल रहे हैं, मुझे छोड़ दो, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। उसके बावजूद वो आदमी नहीं माना।
वो अकेला था कमरे में?
जी, उस वक्त वो अकेले थे उस कमरे में और जब इतना ज़्यादा मुझे वो पीट चुके थे, उसके बाद मैंने किसी तरीके से अपने आप को छुड़ाया और मैं वापस सोफ़े पे जाके बैठी और मैं बहुत एजिटेटेड थी, तो मैंने तुरंत एक सौ बारह नंबर पे कॉल करी। मैंने पुलिस को क्राइम रिपोर्ट करा। जब मैं कॉल कर रही थी तो उसने मुझे देखा और उसने मुझे बोला कि मैं, तुम कुछ कर लो, हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती और तुमको तो मार के गड़वा देंगे, हड्डी पसली एक कर देंगे। पर मैंने उसकी सुनी नहीं और मैंने कॉल कर दिया। जैसे ही उसने रियलाइज़ किया कि मैंने कॉल कर दिया है, वो तुरंत भागा भागा बाहर गया और सिक्योरिटी जो गेट पे खड़ी होती है उनको बुला के लेकर आया। जब सिक्योरिटी अंदर आई तो मैंने उन्हें बताया, मैं मतलब बहुत ज़्यादा एजिटेटेड थी और मैं उन्हें चीख चीख के बता रही थी कि मेरे साथ क्या हुआ। मैंने उन्हें बताया कि बिभव ने कैसे लातों से, घूंसों से, थप्पड़ों से मेरी पिटाई करी है और यहीं बैठ के, यहीं पे मेरी पिटाई हुई है। तो उन्होंने बोला, क्योंकि बिभव ने मेरे सामने उनको बोला था कि इसको बाहर फेंको, तो मैं उनको बोलती रही। उन्होंने मे-, मेरे को समझाना शुरू करा कि नहीं आप बाहर निकलिए। मैंने उन्हें बताया कि मैंने 112 नंबर पे कॉल कर दी है, पुलिस को आने दो, ये क्राइम सीन है, यहाँ पे मेरे साथ इतनी बड़ा हादसा हुआ है, मैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हूँ, मैं former Delhi commission for women chairperson हूँ, आप रुकिए, आप बस पुलिस को आने दीजिए, एक बार पुलिस आ जाए, मैं पुलिस आ जाएगी यहाँ पे, मैं फिर उसके बाद जाऊँगी। क्योंकि मैं को, मेरे को ये डर था कि मैं यहाँ से चली गई तो ये टैम्पर कर देंगे पूरा जो भी एविडेंस है, तो इसलिए मैं उनसे बार-बार आर्ग्यू कर रही थी। ये आर्ग्यूमेंट कम से कम 8 से 10 मिनट चला होगा और उसमें पूरा टाइम मैं देख रही थी बिभव, अ, मुस्कुराते हुए वीडियो बना रहा था।
हम्म।
जब एंड में मुझसे मैं बिल्कुल अपना आपा खो गई कि मैं, एक तो मेरे को इतनी बुरी तरीके से पीट दिया गया, ऊपर से वो वहाँ पे आकर मुझे ही बोल रहे हैं कि आप बाहर जाओ। बिभव से कोई पूछ भी नहीं रहा कि भाई तुमने क्यों मारा, कैसे मारा, ऐसे कैसे हो गया। तब मैं अपना आपा खोया और मेरे मुंह से कुछ अपशब्द निकले जो बाद में हमने देखा। एक बस 50 सेकेंड्स की क्लिप डॉक्टर करके एडिट करके उसमें से भी काट पीट के उसको, अ, टीवी चैनल्स को दिया गया इनके द्वारा और वो चलाई गई। और बाद में जब पता चला तो पुलिस का मैंने मीडिया के द्वारा ही एक स्टेटमेंट, अ, सुना कि किस तरीके से ये जो वीडियो है इसका सोर्स पूरी तरीके से फॉर्मेट कर दिया गया है। अगर वो 10 मिनट की वीडियो जो मैं चीख चीख के बता रही हूँ कि मेरे को कहाँ मारा, कैसे मारा, मेरा हाल जो अगर देख ले कोई तो वो बिल्कुल बात क्लियर हो जाएगी। तो एविडेंस के साथ भी टैम्पर करा गया।
So according to what you are saying, दो वीडियोस हैं। एक तो सीसीटीवी वीडियो है जिसमें पूरा सीक्वेंस है जो अभी तक रिलीज नहीं हुआ थ्रू द सीएम्स रेजिडेंस, और दूसरा जो विभव जी ने खुद वीडियो बनाया है वो भी है। दो, दो वीडियो सोर्सेज हैं अभी।
जी बिल्कुल, दो वीडियो सोर्सेज हैं और ये जो सेकंड वीडियो है मैं इसी का बता रही हूँ आपको कि वो वीडियो एक्चुअली पूरी वीडियो है, वो 8 9 10 मिनट की वीडियो है।
तो जब वो आपको मार रहे थे वो वीडियो ले रहे थे?
नहीं, जब मैं वापस आके बैठी, जब मैं सोफे पे दोबारा आके बैठी और मैंने 112 नंबर कॉल करा, ये बाहर गया, ये सिक्योरिटी वालों को लेकर आया।
हाँ, तब ले। हम्म।
जब सिक्योरिटी वाले वहाँ आए तब वो वीडियो लेना शुरू करा। जब मुझे मार पिटाई कर रहे थे तो वो अकेला था कमरे में, तो वो वीडियो कैसे ले सकता है?
तो जब ये मार पिटाई हो रही थी, you were obviously screaming, कोई ऐसे साइलेंटली तो नहीं मार खा सकता। तो जब वो आपको मार रहे थे, and it is, I mean according to what you have said, it is quite gross. ही, आपने कहा सात आठ बारी ही kicked you on the chest, stomach, pelvis, और आपके पीरियड्स चल रहे थे उस वक्त। He dragged you, your shirt was pulled up as per this, you were screaming for help. घर में और कोई नहीं था आपके मुताबिक?
मुझे बताया गया था कि अरविंद केजरीवाल जी घर में हैं और वो मुझसे मिलने आने वाले हैं और मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से चीख चीख के हेल्प मांग रही थी, लेकिन कोई मदद के लिए नहीं आया।
स्वाति जी, आप उनके घर कई बार जा चुके हैं, क्या हर बारी आप अपॉइंटमेंट लेके जाते थे? इस बारी शायद नहीं लेके गए, क्या उस वजह से नाराज थे? क्या हो सकता था उस दिन?
मैं अपॉइंटमेंट लेके तो हार्डली कभी गई हूँ। जब जब मैं घर गई हूँ तब तो मैंने कभी भी अपॉइंटमेंट नहीं लिया। हाँ, ज़रूर है कि अगर ऑफिस जाते हैं उनके, क्योंकि उनकी मीटिंग्स लगी हुई होती हैं और बहुत एक प्रोटोकॉल होता है, तो अगर सेक्रेटेरिएट जाते हैं तब एक बार ऑफिस पे के लिए ऑफिशियल टाइम लेके जाया जाता है। लेकिन जब घर जाते हैं तो मैं ऐसे ही जाती हूँ। ये ये कहते हैं कि मैं ट्रेसपास कर रही थी, मेरे पास कोई अपॉइंटमेंट नहीं था। तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि अगर मैं ट्रेसपास कर रही थी तो फिर तो गेट पे ही रोक देते, फिर अंदर से अंदर तक मैं पहली बात कैसे चली गई। और दूसरी बात जो ये कहना चाह रहे हैं कि मेरे पास कोई जी अपॉइंटमेंट ही नहीं था, तो मैं तो हमेशा ऐसे ही गई हूँ। मुझे हल्का सा इल्म भी नहीं था कि अगर ऐसे मैं मतलब आज कुछ मेरे साथ होने वाला है। और अगर उनको लगता है कि अपॉइंटमेंट लेना बहुत इंपॉर्टेंट है तो उसी वक्त वहीं पे मेरे को बोल देते कि भाई बाहर चले जाओ, मैं बाहर चली जाती। मतलब आप अपॉइंटमेंट लेके नहीं आएगा कोई सो कॉल्ड, तो आप उसको पीट दोगे, और वो भी उस इंसान को जो आज तक कभी आपके घर में अपॉइंटमेंट लिए लेके आया ही नहीं। मैं तो 20 साल से जानती हूँ, वो हमारे घर आते हैं, हम उनके घर जाते हैं, तो ये तो बहुत अजीब बात है।
तो व्हाट डू यू थिंक कि जब आप you were asking for help, आप मदद मांग रही थे कि आपको पीटा जा रहा था, ऐसे तो हो ही नहीं सकता कि सीएम के घर में कोई नहीं हो और ऐसी ही पिटाई हो रही हो किसी की और कोई बाहर ही ना निकले कमरे से।
जी, वही अजीब बात है और मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से चीख रही थी, चिल्ला रही थी। सच तो यह है कि कोई मदद के लिए नहीं आया। पुलिस अब इस बारे में इन्वेस्टिगेट कर रही है कि क्या हुआ, क्यों हुआ और किसके इंस्ट्रक्शंस पे मैं पीटी गई हूँ।
हम्म।
ये सारी चीज़ों पे अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है और दिल्ली पुलिस के साथ मैं पूरी तरीके से कोऑपरेट कर रही हूँ। तो इस वक्त अब इससे ज़्यादा मैं क्या बोलूँ, because it's a matter of investigation.
आप कह रही हैं किसी के इंस्ट्रक्शंस पर, अ, यानी कि खुद ब खुद बिभव में इतना, इतनी जुर्रत नहीं होगी कि वो खुद पीटे, is that what you are saying?
मैं ये नहीं कह रही, मैं ये कह रही हूँ कि मेरे साथ बहुत बुरी तरीके से मार पिटाई हुई है। अब बहुत सारे सवाल उठते हैं, अ, वो जो सवाल हैं कि कैसे पिटी, क्यों पिटी, अ, बिभव ने अकेले मारा, क्या किसी के इंस्ट्रक्शंस पे मारा, ये सारी चीज़ें अब मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन है।
Hmm.
दिल्ली पुलिस के साथ मैं पूरी तरीके से कोऑपरेट कर रही हूँ। हाँ, मैं ये भी है, लेकिन मैं किसी को क्लीन चिट नहीं दे रही, क्योंकि फैक्ट ये है कि मैं ड्राइंग रूम में थी, अरविंद जी घर पे थे और मुझे बहुत बुरी तरीके से पीटा गया। मैं चीख रही थी, चिल्ला रही थी, पर कोई आया नहीं। ये भी फैक्ट है कि आज तक इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद मेरे पास अरविंद जी का कोई कॉल नहीं आया और वो मुझसे अभी तक नहीं मिले।
ये भी फैक्ट है कि इस पूरे प्रकरण में अरविंद जी उस आरोपी को पूरी तरीके से बचाते हुए दिख रहे हैं। वो उसको लेके लखनऊ घूम रहे हैं, वो उसके लिए प्रोटेस्ट पे सड़क पे उतरे, इतना तो उन्होंने मनीष जी जब अरेस्ट हुए थे उनके लिए भी नहीं करा। तो ये जो चल रहा है और पूरी तरीके से पूरी पार्टी में हर इंसान को इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि मेरा कैरेक्टर असैसिनेट करो, मेरे विक्टिम शेमिंग करो, मुझे मतलब बुरी तरीके से टॉर्चर करो। तो ये मुझे जो दिख रहा है इसको लेकर मैं किसी को भी क्लीन चिट नहीं दे रही, but definitely I want the Delhi police to investigate the matter in a very free and fair manner, because, uh, बहुत बड़े-बड़े लोग हैं एंड, uh, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए और उसके बाद जो भी सच है उसको सामने आना चाहिए।
क्या ऐसे हो सकता है कि ये वो घर इतना बड़ा है कि आप ड्राइंग रूम में आपको मारा जा रहा है और बाकी जो कमरे हैं अगर कोई उन कमरों में है तो उनको सुनाई नहीं दे रहा, ऐसे हो सकता है? क्योंकि आप जानती हैं, आप गई हुई हैं उस घर में।
तो उस घर में जब मैं गई थी तो पहले मैं डाइनिंग रूम के बाहर गेट तक गई थी। डाइनिंग रूम का गेट हमेशा खुला रहता है, तो मैं वहीं पे थी। ड्राइंग रूम और डाइनिंग रूम बिल्कुल आसपास है, तो जो वो गेट खुला हुआ था और मैं उस कमरे में ड्राइंग रूम में पिट रही थी। तो अब ये दिल्ली पुलिस बताएगी कि मैं जब इतनी ज़ोर से चीख चिल्ला रही थी तो वहाँ पे जो लोग थे वो क्यों नहीं आए या उन तक आवाज़ नहीं गई। मतलब बहुत अजीब बात है। और एक बात बताइए कि अगर आवाज़ नहीं गई तो जब मुझे पुलिस से बाहर निकाला जा रहा है, I am a member of parliament, I am the former chairperson of the Delhi commission for women, and on top of it मैं 2006 से इन लोगों के साथ काम कर रही हूँ, तो अगर मुझे बाहर निकाला जा रहा है तो तब तो कोई आता, तो तब भी कोई नहीं आया।
How long have you known Bibhav ji?
I know him, uh, since 2006 only.
Since 2006.
या
क्या वो बहुत करीबी रिश्ता है उनका अरविंद जी के साथ?
हाँ, स्टार्टिंग में नहीं था, लेकिन, uh, अब अरविंद केजरीवाल जी के सबसे बड़े राजदार और सबसे, uh, uh, करीबी आदमी इस वक्त बिभव कुमार हैं। वो कोई मामूली पीए नहीं है। अगर आप उनका घर देखें तो उनका घर इतना आलीशान उनको घर दिया गया है, इतना तो किसी मंत्री को भी दिल्ली में नहीं घर मिला हुआ है। तो वो एक बहुत रसूखदार और बहुत पावरफुल आदमी है इस वक्त इस पूरी पार्टी में, और पूरी पार्टी उनसे डरती है और उनके ऊपर असॉल्ट का केस पहले भी हो रखा है। तो ये सब बातें हैं एंड, uh, बिल्कुल लोग डरते हैं उनका, उनका जो मतलब ऐसा एक पूरी पार्टी में मैसेज है कि अगर बिभव नाराज़ हो गया आपसे तो फिर आप ख़त्म हो पार्टी में।
डरती है? क्यों डरते हैं लोग? हम्म। अब इस पार्टी में पहले भी वायलेंस के इंसिडेंट्स हो चुके हैं, रफ ट्रीटमेंट, कुछ लोग ओपनली कहते हैं, कुछ लोग अ, कहते हैं कि दबे पांव चलना पड़ता है अ, अरविंद जी के आसपास। Is it a culture of violence which has been promoted right from the top? आप क्या मानेंगे?
देखिए, एक बार प्रशांत भूषण जी और शांति भूषण जी को भी इसी तरीके से एक मॉब के द्वारा धक्के मार के निकलवाया गया था। हम सब ने देखा था कि अभी कुछ दिन पहले एक चीफ सेक्रेटरी को भी ड्राइंग रूम में ही पीटने का एक बहुत गंभीर आरोप लगा था। और तीसरा मेरे साथ ये इंसिडेंट हुआ है। अभी तक मुझे कभी ऐसा लगा नहीं, लेकिन जब मेरे साथ खुद हो गया है और मैं इतनी बुरी तरीके से पीटी गई हूँ, तो अब मेरे पास अब क्या बोलने को बचा है। फैक्ट तो यही है कि मेरे को बहुत बुरी तरीके से मारा है और अगर शायद इतना नहीं मारते तो मैं शायद वो कॉल क्यों करती, मतलब what is my motive.
I am going to run the video. आपको नहीं देखना हो तो आप ना देखें, पर अपने व्यूअर्स के लिए I am going to run it, you don't need to look at it. उसमें जो वीडियो में जो दिखता है, it is not very clear about the room. There is a shaky video जो रिलीज हुआ है, अभी तक सोर्सेज नहीं पता, it was leaked to the media, तो हम भी नहीं कह सकते ये uh, किसने रिलीज़ किया है, बट इट्स ऑब्वियस कि अगर सीएम के घर के अंदर का वीडियो है तो somebody close to the CM और close to the security personnel have released this video. अब इस वीडियो uh, में जो हुआ है, um, after this you make a call to the police. पहले आप कहते हैं सीएम और बिभव ने पिटवाया, फिर जी।
मैम एक सेकंड, सो ये जो वीडियो है, ये जब मैं पिट चुकी थी, मैंने 112 के ऊपर कॉल कर दी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद जब बिभव ने ये देखा कि ये 112 की कॉल हो गई है, उसके बाद वो भाग कर गया, सिक्योरिटी वालों को गेट से लेकर आया और जैसे ही सिक्योरिटी वाले घुसे हैं उसके बाद इसने वीडियो बनानी शुरू करी है। पर मैम वो जो वीडियो है वो कम से कम 8 से 10 मिनट की वीडियो है, जिसमें मैं सिक्योरिटी वालों को चीख चिल्ला के बता रही हूँ कि मेरे को कैसे मारा गया है, मुझे कहाँ कहाँ मारा गया है, मुझे कैसे लातों घूसों से मारा गया है।
हम्म। वो नहीं रिलीज हुआ। हम्म।
मैं सिक्योरिटी वालों को बता रही हूँ कि 112 नंबर पे मैंने कॉल कर दी है और पुलिस को आने दीजिए, पुलिस एक बार आ जाएगी मैं यहाँ से चली जाऊँगी, because otherwise they will tamper with the evidence.
हम्म, हम्म।
ये सारी चीज़ें मैं 8-10 मिनट तक पिटने के बाद चीख चीख के बोल, बोल रही हूँ, लेकिन सिक्योरिटी वाले क्योंकि वो तो विभव ने उनको बोल दिया था कि इसको उठा के फेंक दो, तो वो तो सुन ही नहीं रहे थे मेरी बात। एंड में जब मैं बिल्कुल अपना आपा खो चुकी थी, मुझे दिख रहा था कि वो मुस्कुरा के वीडियो बना रहा है, फिर भी मैं अपना आपा खो चुकी थी, तब मैंने जब अपशब्द बोले तो बस वो जो पूरा एक छोटा सा पोर्शन है, बस उसको मीडिया में सिलेक्टिवली लीक किया गया।
हाँ, दो चीज़ें, एक तो आपका अपशब्द और दूसरा आ, आपका वो जो आपने पुलिस को बताया। जो जो अपशब्द वाली बात है, आ, दो वीडियोज़ हैं, एक तो अपशब्द वाली और दूसरा जो आप चल के जा रही हैं, which we'll also play, आप नहीं देखना चाहें तो ठीक है।
right.
जो आप चल के जा रही हैं उसमें जो आम आदमी पार्टी के कुछ लोग हैं वो उन्होंने प्रेस को बताया कि वो तो she is walking out normally, वो ना तो उनके कपड़े फटे हुए हैं क्योंकि आपने कहा था आपका शर्ट ऊपर किया था, and she is not limping क्योंकि आपने कहा था कि आप you were kicked, तो वो लिम्पिंग नहीं है। पर एक women there are two women in the video जो आपको एस्कॉर्ट करके बाहर लेके जाते हैं एंड आप पॉइंट कर रही हैं towards somebody, and there are two three men who are standing around you and they are also just watching you. तो वो कह रहे हैं कि अगर आपको इतनी बुरी तरह पीटा जाता, again I am very sorry I am raising these issues because जो वायलेंस विक्टिम्स होते हैं it is very disturbing to see those visuals and to relive that incident. So I am extremely apologetic, मैं आपसे पूछ रही हूँ, but just so that this can be sorted out कि जब आप you have worked with several victims of violence, इसलिए मैं आपसे पूछ रही हूँ, क्या can somebody walk like this normally after being beaten so brutally?
Ma'am, सबसे पहले मैं प्रीवियस क्वेश्चन पे एक क्लैरिफिकेशन और देना चाहूँगी। मैं जब अपशब्द बोल रही थी वो ही पोर्शन उन्होंने कट करके रिलीज़ करा है।
Hmm.
मैं सिर्फ ये जानना चाहती हूँ कि विभव खुद ही बैठ के वीडियो बना रहे थे, तो वो पूरी की पूरी वीडियो कहाँ है? पुलिस ने मीडिया को ये इन्फॉर्मेशन दी है कि जो इनके फ़ोन हैं ये फॉर्मेट कर चुके हैं और वो वीडियो का अभी तक सोर्स भी पता नहीं चल रहा।
Hmm.
तो सिर्फ मेरा ये सवाल है कि अगर जो इंसान सही है और सामने वाला कुछ गलत कर रहा है और तुम्हारे पास इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो भी है, तो तुम उसको ओरिजिनल पुलिस को क्यों नहीं दोगे अपने आप को बचाने के लिए? तो एक मेरा ये सवाल है। दूसरा, आपने जो मुझसे बोला मैम, मैंने दिल्ली महिला आयोग में एक लाख सत्तर हज़ार से ज़्यादा केसेस में सुनवाई करवाई है। साठ हज़ार सेक्सुअल असॉल्ट सर्वाइवर्स की हम लोगों ने काउंसलिंग करी है। दो लाख कोर्ट केसेस से ज़्यादा में हमने हियरिंग्स करवाई हैं। जब कोर्ट में हियरिंग्स हो रही थी सेक्सुअल असॉल्ट सर्वाइवर्स की, तो हम वहाँ पे, हमारे लॉयर्स वहाँ पे खड़े थे, उनकी मदद कर रहे थे। अपने पूरे नौ साल के कार्यकाल में मैं हज़ारों सर्वाइवर्स से मिली हूँ और हर तरीके के सर्वाइवर्स से मिली हूँ। डोमेस्टिक वायलेंस, सेक्सुअल असॉल्ट, हम लोगों ने ढाई हज़ार से ज़्यादा तो रेस्क्यू ऑपरेशंस करे हैं, जिनमें से बहुत सारे ऑपरेशंस मैंने लीड करे हैं और उन लड़कियों को सेक्स ट्रैफिकर्स के भी चुंगल से हम लोग निकाल के बाहर लेकर आए हैं। तो मेरा इतना काम है, पर मैं जब भी किसी भी सर्वाइवर से मिली, एक चीज़ हर सर्वाइवर के लिए कॉमन होती है, जब वो अपनी आवाज़ उठाती है तो उसकी आवाज़ कोई नहीं सुनता। पूरा समाज उसकी तरफ देखकर उंगली उठाता है कि ज़रूर इसी ने कुछ गलत करा होगा। तो ये मेरी कहानी नहीं है, ये पूरे देश में हर लड़की जो अपनी आवाज़ उठा देती है उसकी कहानी है। मैं निर्भया की मम्मी से मिली थी और उन्होंने एक बात बोली थी जो मैं ज़िंदगी में कभी नहीं भुला सकती। उन्होंने मुझे ये बोला था कि कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि अच्छा हुआ मेरी बेटी अब ज़िंदगी दुनिया में नहीं है, क्योंकि जो इस देश में न्याय पाने की ज़िल्लत है ना, कम से कम वो तो उसको नहीं देखनी पड़ रही। निर्भया से भी पूछा गया था कि तुम बस में क्यों गई, ऑटो में क्यों नहीं गई, रात में क्यों गई, दिन में क्यों नहीं गई, वो लड़का कौन था। तो इस तरीके की जो विक्टिम शेमिंग है ये हर लड़की के साथ होती है, ये कोई नई बात नहीं है। अब जो उनके सवाल हैं वो ये कहते हैं कि सीसीटीवी फुटेज में तो देखो कैसे चल रही है, सीधी चल रही है, वो जो एडिटेड वीडियो है उसमें तो देखो आराम से बैठी है। तो मुझे एक बात बताइए, जब आपके साथ मार पिटाई होती है तो आपका फर्स्ट रिएक्शन क्या होता है? You are very agitated. Obviously there is pain, but there is agitation which takes you over. There is a very high adrenaline also running through your body. आपको अगर कोई गोली भी मार दे तब भी आप उठ के भागते हो, क्योंकि आपको अपने आप को बचाना भी है और आपको न्याय भी पाना है। तो ये कहना कि देखिए सीसीटीवी फुटेज में ये ऐसे चल रही है, पहली बात तो जहाँ तक दिल्ली पुलिस ने जो मीडिया में, अ, से बातचीत हुई है उसमें तो मीडिया में ये चल रहा है कि सीसीटीवी फुटेज तो अभी दिल्ली पुलिस के पास ही नहीं पहुँचे। तो क्या ये सीसीटीवी फुटेज बिल्कुल करेक्ट है? क्या ये डॉक्टर्ड है? And on top of it, मैं अभी चल रही हूँ और चार दिन बाद मैं लिम्प कर रही हूँ, तो किसी को भी जिसको भी चोट लगी होगी उसको ये समझ आएगा कि जब चोट गरम-गरम होती है उसमें इंसान दौड़ भी जाता है, अरे फ्रैक्चर भी हो जाता है तब भी इंसान दौड़ जाता है। और जब वो चोट सेटल करती है और जब आप एक्चुअली रियलाइज़ करते हो कि आपके साथ क्या हो गया, मतलब तब जाके वो दर्द उभर के आते हैं। तो ये कहना कि वो तेज़ चल रही थी फिर बाद में वो देखो लिम्प कर रही है, मुझे लगता है इससे बुरी विक्टिम शेमिंग क्या हो सकती है। दुख इस बात का है कि दिल्ली की महिला मंत्री ये कहती हैं कि देखो इसके तो कपड़े नहीं फटे, देखो इसके तो सर नहीं फूटा, तो बस अब इसी की कसर रह गई थी वो भी करवा देते। And on top of it मैंने कब एफआईआर में कह दिया कि मेरे कपड़े फट गए? मैंने कब एफआईआर में कहा कि मेरा सर फट गया जी, मैं खूनम खून हो गई? एग्जैक्टली जो मेरे साथ हुआ है, वर्ड टू वर्ड बिल्कुल मैंने वही लिखा है। मैंने ना आगे लिखा ना पीछे लिखा। और मैं अगर गलत हूँ, मेरा, मैं बिल्कुल तैयार हूँ, मेरा पॉलीग्राफ टेस्ट मैं चाहती हूँ कि पुलिस करे, उससे सब क्लियर हो जाएगा। मैं बिल्कुल चाहती हूँ कि पुलिस मेरा पॉलीग्राफ टेस्ट कर ले, क्योंकि मैं इस आरोप के साथ कैसे ज़िंदा रहूँ जिस लड़की ने हमेशा और लड़कियों को हिम्मत दी लड़ने के लिए, आज उसी को तुमने पूरी दुनिया के सामने ऐसे दिखाया कि ये तो झूठे आरोप लगाती है। तो मैं इसके साथ कैसे ज़िंदा रहूँ? ये तो पूरे विमेंस मूवमेंट के कॉज के लिए बहुत बड़ा धक्का है। So I am willing to do anything to tell that it is it is actually the truth.
When you made the call to the police, uh, तो उस वक्त दो तीन अलग-अलग, uh, बयान थे। सीएम और विभव ने पिटा, पिटवाया, सीएम ने विभव से पिटवाया, विभव ने अकेले पीटा। Have you given a clean chit to Arvind Kejriwal की उन्होंने कुछ नहीं किया, उन्होंने विभव ने अपने आप किया है? Who did what?
देखिए, मैं किसी को भी क्लीन चिट नहीं दे रही। सच्चाई तो ये है कि मेरे को अरविंद केजरीवाल जी के ड्राइंग रूम में बहुत बुरी तरीके से लातों और घूंसों और थप्पड़ों से मारा गया, और ये बात एमएलसी में भी निकल कर आई है। चा-
MLC, just for viewers, medico legal case. हाँ जी।
तो इतनी, इतनी मेरे को मतलब चार दिन बाद मेरी एमएलसी हुई, उसमें भी मेरी इंजरीज निकल कर आई हैं। तो ऐसी सिचुएशन में जब मुझे इतनी बुरी तरीके से पीटा जा रहा है और मैं चीख चिल्ला के मदद के लिए मांग कर रही हूँ और मैं ड्राइंग रूम में ही हूँ और घर में और भी लोग हैं और कोई मेरे को बचाने नहीं आया, तो मैं कैसे किसी को क्लीन चिट दे सकती हूँ? नंबर वन। नंबर टू, जब जैसे ही मैंने कंप्लेंट फाइल करी, पूरी की पूरी पार्टी को मेरे खिलाफ उतारा गया। बार बार मेरा कैरेक्टर असैसिनेशन करा गया, बार बार मेरा विक्टिम शेमिंग करी गई। एडिटेड वीडियोस जो अब कहते हैं जी सोर्स ही नहीं है, उनको मीडिया में लीक करा गया। सीसीटीवी फुटेज बता रहे हैं कि गायब करे गए। वो जो आरोपी है उसको दोबारा क्राइम सीन पे बुलाया गया और फिर वो टैम्पर करेगा एविडेंस और या नहीं करेगा।
Why you saying बुलाया गया? क्या वो खुद नहीं जा सकता था?
वो कैसे जा सकता है अगर कोई उसको अंदर ना आने दे तो? ये CM House की बात कर रहे हैं हम।
हम्म।
एंड ये भी पता है कि दो महीने पहले उसका he is no longer the PS. तो ऐसी थोड़ी ना, आप जाके देख लीजिए, कोई भी जाके देख लीजिए, क्या CM House में कोई भी ऐसे ही घुस सकता है?
हम्म।
भाई मैं भी अंदर तक अगर ड्राइंग रूम तक गई तो मेरे को एंट्री दी तभी तो मैं अंदर गई, नहीं तो मुझे गेट पे ही रोक देते, मैं गेट से ही चली जाती।
फिर आपके बयान अलग-अलग क्यों थे कि सीएम ने पिटवाया, Uh, you know, the three things that you said, Bibhav, CM और विभव ने पिटवाया, विभव से पिटवाया गया, विभव ने अकेले पीटा।
सो, जो फर्स्ट टू कॉल्स हैं, पहली बात तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं जब 112 नंबर पे कॉल कर रही थी वो वहीं खड़ा था।
हम्म।
मैं बहुत एजिटेशन और डर में थी कि मेरा फ़ोन खींचेगा और मुझे फिर पीटेगा।
हाँ।
तो उसमें मैंने उस समय बहुत एजिटेशन में और बहुत डर में, and I was already in pain and trauma, तो मैंने दो बातें बोली हैं, मुझे नहीं पता कि वो एक बोली है दो बोली है, मैं उसको लेके I am not very sure, क्योंकि मुझे ऐसा लगा, वही मेरे को लगता है, मेरे को ऐसा लगा कि शायद एक कॉल मेरी लगी नहीं, मैंने इसलिए दोबारा बोला।
And two calls? हाँ। हम्म।
बट उस समय मैंने यही बोलने की कोशिश की कि अरविंद जी ने विभव से मुझे पिटवाया, क्योंकि उस समय मुझे यही उस वक्त I I felt that.
हम्म। हम्म। Okay.
But at the end of the day today I have filed a proper complaint and उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन अभी चल रही है।
Hmm. हम्म।
और मैं अब इस बारे में कि मेरे को किसने पिटवाया, क्यों पिटवाया, कब पिटवाया, मैं अब इसके बारे में बात नहीं करूंगी, because there is an investigation that is ongoing and I would like to participate in it.
Okay. What, what was the delay? You know, आप कमरे, आप अपने घर गए और उसके बाद, I mean, you worked with so many victims, you know this, that sometimes immediately नहीं complaint होता, you, you, you feel alone or whatever the reason. Uh, it took a lot of persuasion for you, for people to get you to come out and speak about it. What was that trigger कि आप बोले नहीं, and what was the trigger जब आप बोले? वो delay क्यों हुआ?
जी, मैं अरविंद जी के घर से निकलकर जब पुलिस स्टेशन पहुंची, सिविल लाइंस पुलिस स्टेशन, तो वहाँ पे एसएचओ के सामने मैं बहुत बुरी तरीके से रो रही थी।
हम्म।
मैं फूट फूट के रो रही थी और मैंने उन्हें सब बताया कि मेरे साथ क्या क्या हुआ। पर उसी वक्त एक तो जो पेन और ट्रॉमा है वो सिंक इन कर रहा था।
हम्म। हम्म।
उसी वक्त मेरे पास मीडिया के बहुत सारे कॉल्स आने लग गए।
हम्म।
जैसे ही मैंने मीडिया के कॉल्स देखे मैं घबरा गई, क्योंकि मुझे इस बात की डर लगा कि इलेक्शन का टाइम है and I don't want to politicise what happened to me. So at that moment I decided that I will leave.
हम्म।
तो मैं घर गई। उसके बाद पार्टी के वरिष्ठ नेता मेरे घर आए, मुझे बोला गया कि पार्टी इसके ऊपर एक्शन लेगी, सख्त से सख्त एक्शन लेगी, क्योंकि उन्होंने मेरी हालत देखी।
हम्म। हम्म। They came inside your house?
Yes, they did.
कितने लोग आए थे?
थे कुछ लोग।
Okay. उस टाइम वो they had sympathy with you?
तो They had, because अगर आप देखें तो संजय सिंह जी आए थे मेरे घर पे, उन्होंने मेरा हाल देखा, उन्होंने देखा कि जो लड़की एक फाइटर है हमेशा, आज वो एक विक्टिम बन गई। उन्होंने वो सब कुछ देखा। मैं रो रही थी, मैं पेन में थी और मैं बार बार सबको बता रही थी कि मेरे साथ क्या हुआ। उन्होंने मेरा हाल देखकर वो अरविंद जी के घर पे भी गए, उन्होंने बिभव से भी बातचीत करी, ऐसा उन्होंने मुझे बताया। और उसके बाद सब कुछ देखकर अगले दिन उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करी जिसमें उन्होंने ये बात मानी कि स्वाति इस देश में महिलाओं के लिए एक बहुत मुखर आवाज़ है और उसके साथ बहुत ज़्यादा मारपीट हुई और इसीलिए अरविंद जी संज्ञान ले रहे हैं और अरविंद जी बिभव के खिलाफ एक्शन लेंगे।
Press conference. Hmm. Hmm. Hmm.
ये प्रेस कॉन्फ्रेंस पूरे देश ने देखी है। मुझे बोला गया कि आप कंप्लेंट मत कीजिए, हम एक्शन लेंगे। पर अगले ही दिन हमने देखा कि किस तरीके से बिभव कुमार लखनऊ में इन लोगों के साथ दिखे। मैं जब उस दिन, जिस दिन मैंने कंप्लेंट करी, मैं जब उठी तो मैंने, मेरे माइंड में सबसे पहले ये थॉट आया कि मैंने इतनी हज़ारों लड़कियों को, लाखों लड़कियों को जब वो मेरे पास आती थीं और इतने घिनौने क्राइम्स के साथ मेरे पास आती थीं, मैंने उन्हें हमेशा हिम्मत बंधाई और मैंने उन्हें हमेशा ये बोला कि चाहे कुछ हो जाए, चाहे पूरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाए, तुम लड़ो और चाहे अकेले लड़ना पड़े तुम लड़ो। तो मुझे जब मैं उठी तो मुझे एक इतनी इतनी ग्लानि की फीलिंग हुई कि मैंने इतनी महिलाओं के को हिम्मत दी और उन्होंने इतनी बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ मेरे कहने पे लड़ी और मैं क्यों नहीं कंप्लेंट फाइल कर रही। I have to file a formal complaint because it is a criminal case. ये कोई ऐसा केस नहीं है जिसको a party can brush it off under the carpet. तो इसलिए मैंने उस दिन कंप्लेंट फाइल करी और मेरे अंदर ये थॉट बार बार आ रहा था कि जो आदमी इतनी हिम्मत दिखा सकता है कि वो सीएम के ड्राइंग रूम में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को, former chairperson of Delhi commission for women को इतनी बुरी तरीके से पीट दे, तो वो एक आम महिला के साथ क्या करेगा। Those thoughts came into my mind and by then I had gathered enough strength and मैंने ये डिसाइड किया कि मैं फ़ाइट करूँगी और मैं कंप्लेंट करूँगी। मुझे बोला गया था कि अगर तुमने ये कंप्लेंट फ़ाइल कर दी तो पूरी पार्टी तुम्हें अकेला कर देगी। मुझे बोला गया था कि पूरी पार्टी तुमको बीजेपी का एजेंट बना देगी। मुझे बोला गया था कि कोई मेरे साथ नहीं खड़ा होगा। फिर भी मैंने ये नहीं सोचा कि मेरा क्या होगा, मेरे करियर का क्या होगा, मेरे साथ ये लोग क्या करेंगे। मैंने सिर्फ ये सोचा कि जो चीज़ मैंने सारी महिलाओं को बोली है कि आप हमेशा सच के साथ खड़े हो, आप सच्ची सच्ची कंप्लेंट करो, लेकिन आपके साथ अगर कुछ गलत हुआ है तो आप ज़रूर लड़ो, तो आज मैं खुद कैसे नहीं लड़ सकती। So there was only one thought in my mind and that is why I filed a formal complaint. And जो उन लोगों ने मुझे डराया था और जो उन लोगों ने मुझे बोला था वो एक्चुअली सच निकला, क्योंकि जैसे ही मेरी कंप्लेंट हुई उसके बाद all hell has broken loose in my life.
In what way?
पूरी पार्टी को मेरे खिलाफ उतारा गया है। हर दिन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, हर दिन ये बोला जाता है कि मैं बीजेपी की एजेंट हूँ। मुझे एक बात बताइए, मैं 9 साल से तो पब्लिक लाइफ में हूँ, उससे पहले मैं 2006 से काम कर रही हूँ, लेकिन मैं बैक एंड पे काम करती थी। मैं 2015 से तो सबके सामने काम कर रही हूँ। मैंने कितने बड़े-बड़े मुद्दे इस देश में बिना डरे उठाए हैं। हर पार्टी जहाँ पे मुझे गलत लगा मैंने उसके खिलाफ एक्शन लिया है। तो मैं आज बीजेपी की एजेंट बन गई। जिस दिन तक मैंने कंप्लेंट नहीं फाइल करी उस दिन तक मैं लेडी सिंघम थी। मैं इस देश की सबसे महिलाओं में सबसे मुखर आवाज़ थी। और जैसे ही मैंने एक ऐसे आदमी के खिलाफ कंप्लेंट फाइल करी जो पार्टी में बहुत ज़्यादा रसूख रखता है, जो सबका चहेता है, उस आदमी के खिलाफ जैसे ही मैंने कंप्लेंट फाइल करी तो मैं बीजेपी की एजेंट बन गई। ये बोला जा रहा है कि बीजेपी ने मेरे को डराया कि मेरे खिलाफ जो केस है उसमें वो पता नहीं क्या कर देंगे, ऐसा तो महिला मंत्री बोल रही हैं आतिशी।
आतिशी।
और आप ये देखिए कि वो केस क्या है। वो 2016 में मेरे खिलाफ केस फाइल किया गया है, बिल्कुल फर्जी केस है, उस केस में कोई मेरिट नहीं है। उसके बाद 2017 में चार्जशीट भी हो गई है। मैं कभी उस केस में अरेस्ट भी नहीं हुई और मैं अरेस्ट हो भी नहीं सकती क्योंकि चार्जशीट फाइल हो चुकी है। उस केस के हो जाने के बाद 2 बार और मुझे टेन्योर दिल्ली महिला आयोग का दिया गया, सीएम साहब द्वारा भी और एलजी साहब द्वारा भी। तो ये बात तो बिल्कुल क्लियर है कि वो बिल्कुल फर्जी केस है। 1.5 साल पहले हाई कोर्ट ने उस केस में स्टे लगाया है और वो स्टे में हाई कोर्ट ने ये बात मानी है कि जब कोई पैसे का लेन देन ही नहीं हुआ तो काहे का करप्शन। तो जिस केस में ऑलरेडी हाई कोर्ट स्टे दे चुका है उस केस की वजह से मैं डर जाऊंगी। मुझे लगता है पूरे देश को ये बात याद होगी कि जब पिछली बार, पिछले साल मैं मणिपुर गई थी, वहाँ पे बिल्कुल वॉर जोन जैसे हालात थे। मैं जब वहाँ पहुँची, गोलीबारी इधर उधर सब जगह चल रही थी। अकेली अपनी एक साथी और दिल्ली महिला आयोग की मेंबर वंदना सिंह के साथ मैं वहाँ पहुँची थी। जब हम वहाँ पहुँचे, ए के फोर्टी सेवन लेके लोग घूम रहे थे, गोलियाँ चल रही थीं, बिना सिक्योरिटी के, बिना बुलेट प्रूफ जैकेट के, बिना बुलेट प्रूफ गाड़ी के। वहाँ पर तब तक चीफ मिनिस्टर भी नहीं पहुँच पाए थे। मैं, हम लोग अकेले गए। तो जो लड़की मरने से नहीं डरती वो एक फर्जी केस से डर जाएगी। किस तरीके की बातें की जा रही है? मेरे 9 साल के कार्यकाल में कितनी बार डेथ थ्रेट्स मिले, कितनी बार रेप थ्रेट्स मिले। मेरे को सिक्योरिटी भी नहीं है मेरे पास, पर फिर भी मैं लड़ती रही, अकेले लड़ती रही और मैं डर जाऊंगी।
Was Arvind Kejriwal with you in the sense that he supported you जब आप ऐसे लड़ती थी? Do you feel let down?
your friends in the party, but a person with whom you have worked for almost two decades. Do you feel that let down by him?
2006 में मैंने अपनी इंजीनियरिंग ख़त्म करी थी और मैं देश के लिए कुछ करना चाहती थी, मैं लोगों की सेवा करना चाहती थी। मैं अरविंद केजरीवाल जी से मिली और 2006 से उनके साथ काम कर रही हूँ। सात साल तक मैं झुग्गियों में रही हूँ और मैं झुग्गी में ही रहती थी, मैंने अपना घर भी छोड़ दिया था। और मैं जहाँ रहती थी वहाँ पे मैंने सूचना के अधिकार पे लड़ाई लड़ी, राशन की लड़ाई लड़ी, महिलाओं के लिए लड़ाई लड़ी। और जब इंडिया अगेंस्ट करप्शन का मूवमेंट हुआ तो उस पूरे मूवमेंट में बहुत बड़े-बड़े लोग जुड़े। एक तेईस मेंबर की कोर कमेटी बनाई गई और उस कोर कमेटी की यंगेस्ट मेंबर मैं थी। पूरा बैक एंड मूवमेंट का मैं संभालती थी, कभी सामने भी नहीं आई, हमेशा पीछे से मैंने काम करा, इतना संघर्ष करा है। उसके बाद दिल्ली महिला आयोग में आई, पूरे देश ने देखा है कि कैसे कितनी बार अपनी पार्टी से भी मैंने बहुत तीखे सवाल पूछे और मैंने काम करा। मैं ये संघर्ष के साथ आज मैं जहाँ पे हूँ वो बनी, पर आज मैं बहुत आहत हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ। जिन लोगों के साथ मैंने इतने साल काम किया, उन्होंने जब मेरे को इतनी बुरी तरीके से पीटा गया तो मेरा साथ नहीं दिया, मुझे अकेला कर दिया। आज मैं पूरी तरीके से अकेली हूँ, मेरे साथ कोई नहीं है, क्योंकि दी-, बीस साल से मैं जिस पार्टी में काम कर रही हूँ वही पार्टी में मेरे दोस्त भी हैं। मेरे एक एक दोस्त को कॉल करके धमकाया जा रहा है कि अगर उसके साथ दिख गए, अगर उसके साथ कोई उसके फेवर में ट्वीट तक कर दिया तो तुमको छोड़ेंगे नहीं, तुम्हें पार्टी से निकाल दिया जाएगा। तो पूरी तरीके से अकेला कर दिया मुझे और मेरे परिवार को, इतने रिस्क पे डाला। यहाँ तक हुआ कि मेरे जो, मेरे पास कोई गाड़ी नहीं है, लेकिन मेरे जो रिलेटिव्स हैं जिनके साथ रह रही हूँ उनके पास गाड़ियाँ हैं, तो उनकी गाड़ी से मैं अलग-अलग जगहों पे गई अभी 164 स्टेटमेंट कराने, तो उनकी गाड़ियों के डिटेल्स भी फ्लैश करे गए। हद कर दी। मेरे सारे दोस्तों को कॉल कर कर के बोला जा रहा है इसकी कोई पर्सनल वीडियो दो, इसकी कोई पर्सनल फ़ोटो दो, डांस करते हुए वीडियो दो, कुछ भी दो, कुछ भी निकालो। यूएस गई थी तो यूएस में जहाँ पे आम आदमी पार्टी वॉलंटियर्स के साथ रुकी, उनको फोर्स कर कर के प्रेशराइज करा जा रहा है कि कोई तो वीडियो निकाल के दो, कुछ तो दो। तो पूरी की पूरी मशीनरी को और एक पूरे के पूरे ट्रोल मैकेनिज्म को मेरे ऊपर छोड़ दिया गया है। तो मैं इस वक्त बहुत ज़्यादा आहत हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ कि मैं आज इतनी लड़ाई लड़कर भी, क्योंकि मैं सत्ता के सामने नहीं झुकी, क्योंकि मैं ऐसी नहीं हूँ कि मुझे पावर और बाकी चीज़ों से चुप कराया जा सके, मैं सिर्फ अपने सच के लिए लड़ी, तो आज मेरी ये हालत कर दी गई है कि मैं बस अकेली हूँ, मेरे साथ कोई नहीं है।